नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, सबसे पहले आप सब लोगों से ये अपील है कि आप घर में रहें, सुरक्षित रहें और कोविड नाइन्टीन के इस दौर में अपना और अपनों का ख्याल रखें। तो देखिए, ugc net jrf Hindi की तैयारियों के अंतर्गत हम इससे पहले अपना इकाई पाँच पढ़ रहे थे, जिसमें हमने नागार्जुन जी की जो जितनी भी कविताएं थी हमारे पाठ्यक्रम में शामिल थी, उनके बारे में हमने व्याख्या उनकी रख दी है। तो अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स हमारे नहीं देखे हैं तो इकाई पाँच के नाम से आप हमारी जो प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं। और आने वाले लेक्चर्स में हम अन्य जो हमारी कविताएं हैं या फिर हमारा इकाई पाँच का जो दूसरा पोर्शन बचता है उसको भी लेके आएंगे। और आज हम इसमें एक प्रश्नोत्तरी आपको आपके बीच में ला रहे हैं, क्योंकि यूजीसी नेट की परीक्षा को ध्यान में रखते हुए हमने इसको कंटिन्यू किया था और इससे पहले हमने यहाँ पर लगभग अस्सी प्रश्न इसमें discuss कर लिए हैं और उससे भी पहले हमने और ज़्यादा प्रश्न जो है मॉक टेस्ट के ज़रिए किए हुए हैं। तो आप मॉक टेस्ट के नाम से जो हमारी सीरीज़ चली है या फिर हमारी जो प्लेलिस्ट है उसको देख सकते हैं। ढेर सारे मॉक टेस्ट आपको वहाँ पर मिल जाएंगे, चाहे वो पी वाई क्यूज़ हों चाहे वो फिर दूसरे हों, है ना। तो वो चीज़ भी आप वहाँ पर देख सकते हैं। और आज की इस महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी को शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि यहाँ पर हमने लिखा भी है कि दो हज़ार चार से लेकर के दो हज़ार बीस तक के जो प्रश्न पूछे गए हैं ugc net Hindi की परीक्षा में पूर्व में लगभग एक हज़ार प्रश्नों को हमने व्याख्या सहित रखा है। तो आप चाहें तो उनको भी बाय कर सकते हैं बहुत कम प्राइस में, है ना। तो वो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होंगे क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण होती है आपको प्रीवियस ईयर पेपर की व्याख्या मिलना। तो आपको हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देंगे और वहाँ से आप सीधे उसको डाउनलोड कर सकते हैं हमारे इंस्टामोजो स्टोर से। तो चलिए अब हम शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की और सबसे पहले देख लेते हैं प्रश्न संख्या इक्यासी। यहाँ पर देखिए प्रश्न क्या पूछा गया है कि कौन सा प्रकार बाह्यांतर प्रयत्न में शामिल नहीं है। तो यूजीसी नेट की परीक्षा में आपने देखा होगा एक या दो प्रश्न जो पहले के आते हैं वहां पर आपको इस तरीके से जो आपका व्याकरण वाला पोर्शन है या फिर आप भाषा वाला जिसको पोर्शन कह सकते हैं वहां से आपको एक आधा प्रश्न अब लगातार पूछा जा रहा है, ठीक है। चाहे वो आपका उच्चारण स्थान के आधार पर हो, चाहे फिर आपका वो इस तरीके का वर्णों वाला हो, है ना। तो ऐसा प्रश्न आपके बीच में जरूर रखा जाता है। और इसके साथ ही साथ आप देखते हैं कि जो शब्द हैं, है ना, कि यौगिक हैं, रूढ़ हैं, इस तरीके के प्रश्न, मतलब शब्दों के प्रकार भी आपको पता होने चाहिए, वो भी अब पूछे जाने लगे हैं। एक दो प्रश्न आते हैं और एक दो प्रश्न यूजीसी नेट की परीक्षा में बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं। ये चीज़ हम लोगों को समझने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर देखिए क्या पूछा गया है कि कौन सा प्रकार बाह्यांतर प्रयत्न में शामिल नहीं है। तो देखिए जो बाह्यांतर प्रयत्न होता है तो प्रयत्न के आधार पर हम मानते हैं कि आपके जो वर्ण हैं उनका वर्गीकरण या जो ध्वनियां हैं उनका वर्गीकरण अलग अलग तरीके से किया गया है। तो प्रयत्न के आधार पर दो तरीके होते हैं आपके, एक होता है आपका आभ्यंतर, दूसरा होता है आपका बाह्यांतर। तो यहाँ पर बाह्यांतर प्रयत्न के आधार पर पूछा गया है कि बाह्यांतर प्रयत्न के आधार पर इसमें शामिल कौन सा नहीं है जो इसका प्रकार है। तो देखिए यहाँ पर जो आपके बीच में रखा गया है, देखिए इसमें वो है आपका संवृत, लुंठित, पाशर्विक या फिर संघर्षी, ये यहाँ पर रखे गए हैं। तो बाह्यांतर प्रयत्न को हम देखते हैं कि जो इसमें शामिल नहीं है वो पूछा गया है, ये आपने ध्यान रखना है, ठीक है। तो आपका जो संवृत है देखिए वो क्या है आपका, ये आता है आपका किसके अंतर्गत, ये आते हैं आपके आभ्यंतर प्रयत्न के अंतर्गत। तो विकल्प नंबर एक ही इसका सही होगा, ठीक है। जो आपके लुंठित है, पाशर्विक है और संघर्षी है, देखिए ये आपके किसके अंतर्गत आते हैं, बाह्य प्रयत्न के अंतर्गत आते हैं। और बाह्य प्रयत्न के अंतर्गत जो आने वाले वर्णों के प्रकार हैं या जो इसका वर्गीकरण होता है वो कितने तरीके से है आपका, लगभग छः सात तरीके से है, जिसमें स्पर्श जो वर्ण आते हैं आपके, स्पर्श ध्वनि जिनको कहते हैं, है ना, उसके बाद आपके स्पर्श संघर्षी आते हैं, फिर आपका संघर्षी आ जाएगा, फिर लुंठित, फिर पाशर्विक और और आपका जो लास्ट में आएगा आपका नासिक्य, ठीक है। तो ये अलग अलग प्रकार हैं बाह्यांतर प्रयत्न के आधार पर। जो आपका संवृत आता है देखिए ये आता है आभ्यंतर में। तो आभ्यंतर प्रयत्न को कितने भागों में बांटा गया है, ये चार भागों में बांटा गया है, जिसमें सपृष्ट, ईषत् सपृष्ट और विवृत और संवृत आता है। तो विवृत संवृत क्या होता है, इसके ऊपर हमने कंप्लीट एक लेक्चर तैयार किया हुआ है इकाई एक में। आप चाहें तो भाषा के विविध रूप वाला जो हमारा लेक्चर हमने रखा है एक, वहां पर आप इसको देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या बयासी की ओर। यहाँ पर प्रश्न है देखिए, असंगत कथन का चयन कीजिए। यूजीसी नेट की परीक्षा में इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं। सूफी प्रेमाख्यानक काव्य नायिका प्रधान है। तो देखिए सूफी काव्य के ऊपर हमने अच्छे से discuss किया हुआ है, इकाई दो के अंतर्गत हमने विस्तार से वहां पर चीज़ों को रखा है, सिस्टमेटिक तरीके से रखा है। तो आप इकाई दो को बिल्कुल भी मिस मत कीजिए। और इकाई दो ugc net Hindi की परीक्षा में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। वहां से लगभग 20 प्रश्न आपको पूछे जाते हैं, 20 से 25 प्रश्न, क्योंकि इकाई दो से आपका पूरा का पूरा जो हमारा सिलेबस है वो एक तरीके से चैनलाइज होता है वहां से कि सारी चीज़ें कहाँ से कैसे रखी गई हैं। तो सूफी प्रेमाख्यानक काव्य नायिका प्रधान है, क्यों? क्योंकि जितने भी उसके जो आप देखते हैं रचनाएं हैं उनका जो शीर्षक है वो किसके आधार पर है, नायिकाओं के नाम के आधार पर ही किया गया है। चाहे बात पद्मावती की हो, चाहे बात चित्रावली की हो, है ना, मधुमालती की हो, इंद्रावती की हो, है ना। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, ये जो सारी रचनाएं हैं, ये कैसी हैं आपकी, देखिए ये हैं आपकी नायिका प्रधान, और इनमें नायिकाओं के नामकरण के आधार पर ही इनका नामकरण हुआ है। क्लियर है? तो ये वाला कथन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। सूफी काव्य में भारतीय जनता के व्रत, उत्सव, तीर्थ, पर्व व सांस्कृतिक कार्यक्रमों का वर्णन मिलता है। तो ये बात भी बिल्कुल सही है और आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में इस बात को कहा है। देखिए आगे है, देखिए आईनी अकबरी में चौदह सूफी संप्रदायों का उल्लेख मिलता है। तो ये बात भी क्या है, सही है। चलिए आगे है, देखिए सूफी कवियों ने अपने काव्य में अवधी भाषा का प्रयोग दोहा चौपाई शैली में किया है। तो ये कथन भी सही है। इस वाले प्रश्न में कोई भी असंगत कथन नहीं है, ये सब के सब क्या हैं, सही हैं। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 83 है। देखिए, जयशंकर प्रसाद कृत उर्वशी किस प्रकार का काव्य है? तो ये वाला प्रश्न आपको देखिए बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करता है, बहुत सारे विद्यार्थी इसमें गीति काव्य करते हैं, लेकिन जो जयशंकर प्रसाद कृत उर्वशी है देखिए इसकी जो रचना काल है सबसे पहले वो पता आपको होना चाहिए, ये नौ उन्नीस सौ नौ में लिखी गई थी, है ना, और ये प्रथम इनकी पुस्तकाकार रचना मानी जाती है जो छायावादी है ना कवि रहे हैं हमारे। हालांकि ये छायावादी काव्य के अंतर्गत नहीं आती है। छायावाद का समय कब से कब तक आता है देखिए 1918 से 1936 में ये इन्होंने इससे पहले लिख दी थी, ठीक है, ये चीज़ आपने याद रखना है। और ये किस प्रकार का काव्य है देखिए, ये आपका चंपू काव्य है जो गद्य और पद्य मिश्रित होता है, ठीक है। और बहुत सारे विद्यार्थी इसको गीति काव्य करके आते हैं जो कि क्या है, गलत है। इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो चंपू काव्य होगा। हालांकि आपको साधारण सा प्रश्न लग रहा है, लेकिन परीक्षा में हम जल्दबाजी में क्या कर जाते हैं कि गलत कर जाते हैं, उस चीज़ को ही मद्देनजर में रखते हुए ये प्रश्न हमने यहाँ पर आपके बीच में रखा है। उन्नीस सौ में इसका रचनाकाल, उन्नीस सौ नौ में रचनाकाल है और ये चंपू काव्य है। क्लियर है इतना तक। और जयशंकर प्रसाद की अन्य जो कृतियां हैं देखिए उनको भी आपको याद करना बहुत जरूरी है। कई बार उनको क्रमानुसार लगाने को पूछा जाता है, तो सिलसिलेवार तरीके से खासकर छायावादी चार कवियों को आप जरूर पढ़ के जाइएगा, ये आपके इकाई पांच में भी काम, काम आएंगे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 84 है। देखिए यहाँ पर स्थापना और तर्क से हमने प्रश्न रखा है कि छायावाद शुद्ध लौकिक प्रेम और सौंदर्य का काव्य है। तो यह कथन क्या है, बिल्कुल सही है कि इसमें जो लौकिक प्रेम है और सौंदर्य का काव्य इसको माना जाता है और इसलिए इसमें राष्ट्रबोध और आध्यात्मिक चेतना न के बराबर है। तो ये कथन अपने आप में क्या है, गलत है। क्यों? क्योंकि छायावाद में राष्ट्रबोध व आध्यात्मिक चेतना है, ठीक है, न के बराबर नहीं आप कह सकते, इसलिए ए सही होगा और आर आपका गलत हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 85 है। देखिए हिंदी में सर्वप्रथम दोहा छंद के प्रयोक्ता कौन थे? तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। देखिए कि आपका जो हिंदी है उसमें दोहा छंद के जो प्रयोक्ता हैं वो किसको माना जाता है। तो अगर हम बात करें देखिए आपका जो यहाँ पर विकल्प है देखिए उद्योतन सूरी, रोड कवि, जोइंदु या फिर आपका स्वयंभू, ठीक है। तो इनमें से देखना है आपने कि कौन सा ऐसा जो कवि रहा है जो आपका किस दोहा छंद के प्रयोक्ता माने जाते हैं। तो देखिए इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा जोइंदु। और जोइंदु ने क्या किया है देखिए, इनकी जो दो प्रसिद्ध इनकी रचनाएं मानी जाती है वो कौन कौन सी हैं, एक है देखिए योगसार और दूसरी है इनकी परमात्म प्रकाश। तो ये दो पुस्तकें इन्होंने रची हैं। और अपभ्रंश भाषा में दोहा काव्य का जो आरंभ माना जाता है देखिए वो किस शती में ये विद्यमान थे, तो ये थे छठवीं शताब्दी में। ये चीज़ भी आपको याद रखना है कि छठवीं शती में ये थे आपके जो जोइंदु थे, वहां से दोहा जो आपका है छंद उसका प्रयोग होने लगा था। क्लियर है? तो इसका सही उत्तर क्या होगा देखिए जोइंदु होगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 86 है। यहाँ पर देखिए जॉर्ज ग्रियर्सन ने आदिकाल के अंतर्गत नौ कवियों को शामिल किया है। तो एक प्रश्न अपने आप में यहां से आपका बन जाता है कि जो जॉर्ज ग्रियर्सन थे उनका जो ग्रंथ है देखिए वो कौन सा था, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, ठीक है। और इसमें उन्होंने जो हिंदी साहित्य से रिलेटेड इन्होंने लिखा था ना, और बहुत आसान है, आई होप आप सब लोग बता देंगे उसको। और उसमें इन्होंने जो आदिकाल है देखिए उसके अंतर्गत कितने कवियों को शामिल किया है, नौ कवियों को शामिल किया है। ये प्रश्न बन सकता है। जॉर्ज ग्रियर्सन को हर बार परीक्षा में फोकस किया जाता है। आपने लास्ट ईयर भी देखा होगा कि इनका जो काल विभाजन है वहां से प्रश्न दोनों शिफ्टों में रखा गया था, चाहे वो सुबह वाली हो चाहे वो शाम वाली हो। तो इस जो आपके ये रचनाकार हैं इनको आपको ज़्यादा याद रखना चाहिए क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण है आपके हिंदी साहित्य के अंतर्गत, ठीक है। फिर आता है कि उन्होंने निम्न में से नौ कवियों में शामिल किसको नहीं किया उन्होंने, तो नौ कवियों में शामिल कौन सा कवि नहीं है। तो देखिए विकल्प है खुमान सिंह, जिनदत्त सूरी, जगनिक या फिर केदार। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर दो, जिनदत्त सूरी, ठीक है। तो इनको इन्होंने अपने नौ कवियों में शामिल नहीं किया था। तो जो नौ कवि उसमें शामिल थे देखिए वो कौन कौन से थे, इसमें थे आपके पुष्य कवि, फिर खुमान सिंह, जगनिक, केदार और उसके बाद आपका कुमारपाल, अनन्यदास, चंद्र और शारंगधर और आपके जोधराज, इनको इन्होंने उसमें शामिल किया था, ठीक है। और आपकी जो जिनदत्त सूरी है देखिए ये इसमें शामिल नहीं थे। ये था प्रश्न संख्या 86। अब हम देख लेते हैं अगला जो प्रश्न है देखिए एटी सेवंथ क्वेश्चन है देखिए, आश्चर्य अज्ञान का दूसरा नाम है, यह कथन गोदान के किस पात्र का है। तो देखिए गोदान उपन्यास कृषक जीवन की महात्रासदी जिसको कहा जाता है देखिए, और प्रेमचंद आदर आदर्शोन्मुख यथार्थवादी जो आपके साहित्यकार हैं, है ना, उनके जो जितने भी आपको उपन्यास हैं देखिए, एक तो उनके उर्दू नाम आपको पता होना चाहिए, ठीक है, ये चीज़ आपको गांठ बांध लेनी है कि वहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है, उनको क्रम अनुसार रखने को कहा जाता है, ठीक है। और प्रेमचंद से जुड़े अन्य जो तथ्य हैं उनके बारे में भी आपको पूछा जा सकता है। और इनके उपन्यास जो आपका गोदान है देखिए वहाँ से प्रश्न पूछा गया है कि आश्चर्य अज्ञान का दूसरा नाम है, यह कथन किस पात्र का है। तो यह देखिए मिस्टर मेहता का विकल्प नंबर तीन इसका सही उत्तर होगा। और ये बात इन्होंने कब कही थी और किसके लिए कही थी ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण उपन्यास है आपका गोदान, इसको याद रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो हो सकता है आपको सिंपल से ऐसे ही प्रश्न पूछा जा सकता है कि आश्चर्य अज्ञान का दूसरा नाम है, यह कथन किस उपन्यास का है। तो ये होगा आपका जो गोदान उपन्यास, ठीक है। और गोदान का रचनाकाल क्या है ये भी आपको बताना है हमें कमेंट सेक्शन में जाके। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या 88 है देखिए, निसंदेह ऐसा व्यक्ति भारत की निम्न वर्गीय जनता का सच्चा सांस्कृतिक प्रतिनिधित्व कर सकता है, यह कथन किसने किसके लिए कहा है। तो देखिए यहाँ पर बात किसकी कही गई है, निम्न वर्गीय जनता का सच्चा सांस्कृतिक प्रतिनिधित्व, है ना। तो एक चीज तो यहाँ से श्योर है कि ये किसके लिए, जो प्रगतिशील, जो मार्क्सवादी विचारधारा से संबंध रखने वाले आपके रचनाकार हैं उनके लिए कही गई है। लेकिन दूसरी समस्या यहाँ पर आप देखेंगे कि धूमिल मार्क्सवाद से प्रभावित थे, ठीक है। प्रकाश चंद्र गुप्त और नागार्जुन दोनों क्या है, मार्क्सवादी या आप कह सकते हैं इनको प्रगतिवादी जो साहित्यकार हैं ये भी। फिर आपके जो रामविलास शर्मा है, देखिए सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, ये भी लगभग लगभग इसी प्रवृत्ति के हैं। और नामवर सिंह और केदारनाथ अग्रवाल, मतलब सभी के सब क्या हैं, प्रगतिवादी हैं। एक चीज़ आपने यहाँ से इस तरीके से भी प्रश्न को याद करने की जरूरत है कि सारे के सारे क्या हैं, प्रगतिवादी हैं। अब प्रश्न ये उठता है कि निम्नवर्गीय जनता का सच्चा सांस्कृतिक प्रतिनिधित्व किसने किया है, ठीक है, तो और ये कथन किसने किसके लिए कहा है। तो अभी देखिए हाल ही में हमने नागार्जुन जी के बारे में पढ़ा था, तो वहां पर हमने इस चीज़ को थोड़ा थोड़ा बताने की आपको कोशिश की थी। तो ये कथन है नागार्जुन के लिए किसका, प्रकाश चंद गुप्त जी का। तो प्रकाश चंद गुप्त भी किस तरीके के रचनाकार हैं, देखिए समीक्षक हैं ये, आलोचक, ये भी आपके मार्क्सवादी आलोचक ही रहे हैं और ये बात इन्होंने नागार्जुन जी के लिए कही है। क्लियर है? तो विकल्प नंबर दो इसका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पर रामविलास शर्मा है, ये भी प्रगतिवादी आलोचक हैं, नामवर सिंह भी प्रगतिवादी आलोचक हैं, जबकि नगेंद्र आपके क्या हैं, रसवादी आलोचक माने जाते हैं। ये चीज आपने याद रखनी है, इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जाता है। चलिए प्रश्न संख्या 89 देख लेते हैं अब कि इसका उत्तर क्या होगा। तो देखिए इस वाली कविता को भी हमने पढ़ लिया था, आ, कई दिनों तक चूल्हा रोया चक्की रही उदास, कई दिनों तक यहाँ पानी हो गया, यहाँ पर कानी होगा, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उनके पास, कई दिनों तक लगी भीत पर छिपकलियों की गश्त, कई दिनों तक चूहों की भी हालत रही शिकस्त। तो सबसे पहली बात तो यही है कि ये किस कविता की पंक्तियां हैं और किसकी हैं, नागार्जुन की कविता है। कौन सी कविता है, अकाल और उसके बाद। ठीक है, तो इस कविता में इन्होंने क्या किया है, अकाल और उसके बाद की जो स्थिति है, जो भयावह स्थिति है, उसका मार्मिक चित्रण किया है इन्होंने कि उस वक्त खाने के लिए कुछ भी हमारे पास नहीं रहता है। तो इन पंक्तियों का आशय पूछा गया है, देखिए वो क्या है। देखिए अकाल तथा उसके बाद की स्थितियों का चित्रण, ये अपने आप में बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजिंग है। क्यों है? क्योंकि यहां पर अगर हम जल्दबाजी में करेंगे तो हम बोलेंगे ये तो ठीक है। क्यों? क्योंकि इस कविता में इन्होंने ये चीज बात कही हुई है, लेकिन यहां पर हमने देखना है इस प्रश्न को, तभी तो पहले लिखा होता है कि प्रश्न को ध्यान से पढ़ें, है ना। यहां पर इन पंक्तियों पूछा है ना कि इस कविता में बोला गया है, तो इन पंक्तियों में इन्होंने अकाल और उसके बाद की स्थिति का चित्रण नहीं किया है। क्लियर है ना। अन्न न होने पर चूल्हा तथा चक्की दोनों चला नहीं चलाए गए, तो ये बात क्या है, सही है। मानव के साथ साथ अन्य जीव भी भूख से त्रस्त हैं, ये भी सही है, और सभी सही इसमें नहीं है। ठीक है, तो देखिए ये थोड़ा सा इसमें कंफ्यूजन है। कंफ्यूजन इसलिए है क्योंकि आपने प्रश्न को सही तरीके से अगर नहीं पढ़ा तो यहां पर गलती होने की गुंजाइश हो सकती है, वो हमने नहीं करनी है। इस चीज का ध्यान रखना है कि प्रश्न को बिल्कुल सावधानी से पढ़ें, तभी आप जो है अपना बेस्ट दे पाएंगे परीक्षा में। तो विकल्प नंबर जो एक है देखिए वो इसमें नहीं होगा और चार भी नहीं होगा, दो और तीन इसके क्या हैं, सही हैं। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 90 है, देखिए सही क्रम में रखने को कहा गया है। यहां पर भी हमने नागार्जुन जी की जो रचनाएं हैं देखिए इनके जो काव्य संग्रह हैं उनको ही रखने की कोशिश की है। यहां पर युगधारा, सतरंगे पंखों वाली, प्यासी पथराई आंखें और तुमने कहा था। तो देखिए इनका रचनाकाल जो विकल्प नंबर एक है देखिए वही सही है, युगधारा उन्नीस सौ तिरपन में लिखा था। और इनकी जो अगली रचना है देखिए वो कौन सी थी, वो थी इनकी जो आपका सतरंगे पंखों वाली है देखिए, इसकी रचना इन्होंने आपको 1959 में की है। और प्यासी पथराई आंखें ये उन्नीस सौ बासठ में, और तुमने कहा था 1980 में इन्होंने इसकी रचना की है। तो देखिए यहाँ पर तिरपन हो गया, प्यासी पथराई आंखें उन्नीस सौ उनसठ, फिर ये बासठ और ये अस्सी, ठीक है। तो विकल्प नंबर एक इसका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो जितने भी आपके प्रमुख जो साहित्यकार हैं, रचनाकार हैं, उनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं उनको आपने सिलसिलेवार याद करना है, और साहित्यकारों के जीवन परिचय भी आपने थोड़े-थोड़े याद रखने हैं, कई बार वो भी क्रम अनुसार लगाने को पूछा जाता है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 91 है देखिए, अकाल और उसके बाद कविता किस काव्य संग्रह में संकलित है? तो इस चीज को हमने अच्छे तरीके से पढ़ा हुआ था कि जो आपका अकाल और उसके बाद कविता है वो कौन से काव्य संग्रह में संकलित है, ये आपका सतरंगे पंखों वाली, ठीक है, जो आपकी रचना है देखिए उसमें है ये, है ना। और इसमें इन्होंने देखिए इसका जो रचना काल कब है, 1952 इसका रचना काल है अकाल और उसके बाद का, और जो सतरंगे पंखों वाली है ये उन्नीस सौ उनसठ में है, ठीक है। इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है कि ये किसकी, किस आपके काव्य संग्रह में संकलित कविता है। और नागार्जुन के बारे में हमने वहां पर विस्तार से चीज़ें पढ़ ली हैं, समझ ली हैं, इसीलिए ज़्यादातर प्रश्न हमने आज वहीं से रखे हैं आपको प्रगतिवाद से, और साथ ही साथ जो आपका कविता वाला पोर्शन है और आदिकाल से रिलेटेड हमारे प्रश्न रहे हैं। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं आज का। इसके पश्चात देखिए, संस्कृति और सौंदर्य निबंध में नामवर सिंह ने किसकी सौंदर्यात्मक दृष्टि का मूल्यांकन किया है? तो संस्कृति और सौंदर्य कब लिखा गया था? ये 1982 में नामवर सिंह जी के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। और नामवर सिंह, मैंने पहले भी आपको कहा कि किस तरीके के समीक्षक हैं, ये आपके जो प्रगतिवादी या मार्क्सवादी आलोचक इनको माना जाता है। और इन्होंने जो आपका संस्कृति और सौंदर्य निबंध है देखिए इसमें इन्होंने क्या किया है, जो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं उनका इन्होंने उनकी सौंदर्यात्मक दृष्टि का मूल्यांकन इन्होंने इस रचना में किया हुआ है। तो विकल्प नंबर तीन इसका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 93 है देखिए, रेस्तरां किस भाषा का शब्द है? तो ऐसा प्रश्न हम हर बार रखते हैं, आज भी आपके लिए रखा है कि रेस्तरां शब्द किस भाषा का है। तो ये आपका देखिए ना अरबी का है, ना फारसी का है, ना पुर्तगाली का है। आज हमने अलग तरीके से आपको रखा है, तो ये है फ्रेंच भाषा का शब्द। तो फ्रेंच भाषा के भी कुछ एक महत्वपूर्ण शब्द हैं, उनको भी आप देख लीजिए, जो भी आपके पास पुस्तक है वहां से आपको ये शब्द मिल जाएंगे। तो आप इजिली जो भी महत्वपूर्ण जैसे शब्द होते हैं देखिए जिनका थोड़ा सा आइडिया हो जाता है उनको आप जरूर पढ़ के जाइएगा, मतलब कि आपका एक नंबर डन है अगर आप आ, सही तरीके से इस, इनको फोकस करते हैं, ठीक है। तो चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। नाइन्टी फोर्थ प्रश्न है देखिए, असंगत युगम बताइए। तो असंगत युगम ये तो अब I think भरमार जैसी होती है इस तरीके के प्रश्नों की कि आपको दो जोड़े दे दिए जाते हैं, दो उसमें नहीं होते हैं, दो होते हैं, या तीन होते हैं, एक नहीं होता है, ठीक है। तो ऐसा ही प्रश्न मैंने आपके लिए यहाँ पर आग ये रखा हुआ है। देखिए असंगत युगम बताना है आपने। केशव हम सब जानते हैं कि अलंकारवादी आचार्य हैं, और कुलपति मिश्र रसवादी, चिंतामणि ध्वनिवादी, या फिर ये सभी सही हैं।
ठीक है, तो ये वाला कथन तो गलत है। क्यों? क्योंकि जो कुलपति मिश्र हैं देखिए वो क्या है आपके ध्वनिवादी हैं और चिंतामणि क्या आपके रसवादी हैं। बस थोड़ा सा यहाँ पर क्या किया था हमने, उलटफेर किया था, तो इसलिए असंगत कौन से हैं आपके, दो और तीन जो हैं वो आपका असंगत हो जाएगा। विकल्प नंबर एक आपका सही हो जाएगा। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा दो और तीन। ठीक है, तो इस तरीके से आपने प्रश्नों को याद करने की कोशिश करनी है। और यहाँ पर देखिए इन जितने भी हमारे अभी तक मॉक टेस्ट हुए हैं इसमें हमने कुछ एक यूनिट्स ही अभी फोकस किए हैं और कंप्लीट जो अन्य हमारे जितने भी अभी बच जाते हैं उनको भी हम लगातार आपके बीच में लाते रहेंगे। तो आप बने रहिए Hindi sahitya warta के साथ। और आज का आखिरी प्रश्न दोस्तों हम आपके लिए एक बार फिर से छोड़ रहे हैं कि आपको हमारी जो भी क्वेश्चन हम बनाते हैं, जो मॉक टेस्ट होते हैं, उसको देकर आप कैसा महसूस करते हैं या आपकी क्या राय है, ये आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। क्या हमें कुछ चेंजेस लाने की ज़रूरत है या हमें कुछ और नए तरीके से पढ़ाने की ज़रूरत है, तो वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बेझिझक बता सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता हो या फिर मेरा पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता हो तो आप प्लीज़ अपने दोस्तों के बीच में हमारे लेक्चर्स, हमारी जो वीडियोस हैं उसे शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद, शब्बा खैर, बाय बाय।